आगे बढ़े, उधर Rahul Gandhi का एक वीडियो खूब चर्चा में है और चर्चा की वजह है Rahul Gandhi का खेला इमोशनल कार्ड। जी हां, आपको बता दें Rahul Gandhi इस वीडियो में रायबरेली से अपने पूरे परिवार के रिश्ते के बारे में बात कर रहे हैं और साथ में सोनिया गांधी भी वहां पर मौजूद है।
82 में पापा ने वहाँ बहुत विकास का काम किया, बहुत सड़कें बनी। रायबरेली के लिए जो काम माँ कर रही थी और जो दादी ने किया उसको मैं आगे ले जाऊं।
कभी पापा का जिक्र,
दौरा।
ये मुझे याद है पापा अपने आप चलाते थे। ये भी फोटो है।
कभी दादी का तो कभी परदादा का,
परदादा ने अपना काम, अपनी पॉलिटिक्स रायबरेली में आंदोलन से शुरू की थी अंग्रेजों के खिलाफ।
कभी पारिवारिक एल्बम दिखाई
गांव के गांव ब्लॉक हो जाते थे। पापा ने वहां पे एक प्रोग्राम किया था।
तो कभी रायबरेली की दाल याद आई।
दाल है वहां पे, दाल, अरहर की दाल, वो शायद कहीं दुनिया में नहीं मिलती है।
रायबरेली के रण को जीतने के लिए Rahul Gandhi और कांग्रेस का ये सबसे नया दांव है। रायबरेली से पुराना रिश्ता दिखाकर राहुल अपनी चुनावी नैया पार कराने में लगे हैं। रायबरेली से राहुल के नाम का ऐलान होने के बाद से ही प्रियंका हो या राहुल जनसभाओं में अपने परिवार के दशकों पुराने रिश्ते को याद कर रही हैं। और अब इसे लेकर कांग्रेस ने अपने सोशल मीडिया पर एक वीडियो साझा किया है, जिसमें Rahul Gandhi और सोनिया गांधी रायबरेली और अमेठी से अपने पुराने रिश्तों के बारे में बात कर रही हैं। अपनी एल्बम तक दिखाई जा रही है, जिसमें रायबरेली में हुए विकास का जिक्र है। तस्वीरों में राजीव गांधी भी दिख रहे हैं।
पूरा का पूरा ऊसर जमीन था। जब बारिश आती थी गांव के गांव ब्लॉक हो जाते थे। पापा ने वहां पे एक प्रोग्राम किया था और हाँ, इंडस्ट्रियल एस्टेट।
इसे तब इंडस्ट्रियल
और ये देखिए, एक तो डिफरेंस अभी काफ़ी क्लियर है कि ये उस समय प्रधानमंत्री थे मगर इनके सिक्योरिटी वाले यहाँ बिल्कुल नहीं है।
है।
जब मैं 82 में गया था तो ये हालत।
इस दौरान सोनिया गांधी अपने पहले रायबरेली के दौरे का जिक्र कर रही हैं।
पहली बार आप रायबरेली कब गई?
81-82 शुरू किया काम। हम लोग जाते थे मेडिकल कैंप के लिए। बहुत सारे अच्छे डॉक्टर लोग थे वहाँ के, दिल्ली के, सेवा करने के लिए ये लोग हमेशा मदद करते थे।
हमारे परिवार का अमेठी रायबरेली से 100 साल का रिश्ता है।
फिर 1921 से पंडित जी उनका राजनीतिक जीवन शुरू किया।
सोनिया गांधी रायबरेली से अपने परिवार के रिश्ते की बात करती हैं, जिसे Rahul Gandhi आगे बढ़ाते हैं और अपने दादा परदादा से लेकर दादी इंदिरा गांधी तक की बात करने लगते हैं।
रायबरेली वैसे राहुल के दादा फिरोज गांधी वहाँ के एमपी थे 53 से।
एमपी थे। पर दादा ने अपना काम, अपनी पॉलिटिक्स रायबरेली में आंदोलन से शुरू की थी अंग्रेजों के खिलाफ। जो उनका काम शुरू हुआ वो रायबरेली में हुआ।
उनके देहांत के बाद तो फिर दादी ने लोकसभा लड़ाई वहाँ से रायबरेली।
जब बारिश आती थी गांव के गांव ब्लॉक हो जाते।
6 मिनट से ज्यादा के इस वीडियो में rahul gandhi अपनी मां के साथ अमेठी रायबरेली में किए परिवार के काम गिना रहे हैं, तो
पापा ने वहां पे एक प्रोग्राम किया और
और एक किसान का लीडर था बाबा रामचंद्र, उनका मैसेज भेजा कि चलो मिलेंगे और गांधी जी को अपना दुख
वहीं सोनिया गांधी अपने सांसद होने के दौरान के काम गिना रही थीं। सोनिया ने इसे बेटी और बहू का रिश्ता बताया और अब राहुल इस विरासत को आगे बढ़ाने की बात कर रहे हैं।
एक सड़क की कनेक्टिविटी, जो काम माँ कर रही थी और जो दादी ने किया उसको मैं आगे ले जाऊं, वो रिश्ता ही अलग है। एक प्रकार से पारिवारिक रिश्ता, दोस्ती का रिश्ता, अफेक्शन का रिश्ता है। तो जैसे मेरा माँ के साथ रिश्ता है, बहन के साथ रिश्ता है, वैसे ही वहाँ के लोगों के साथ हमारा रिश्ता है, वही फीलिंग है। रायबरेली से आगे निकल गई।
आगे आगे चल।
पिछले लोकसभा चुनाव में रायबरेली इकलौती ऐसी सीट थी जिस पर कांग्रेस को यूपी में जीत मिली थी।
जब हमारी सरकार थी तो इन्होंने भी वहाँ काफ़ी काम किया और मैंने भी अमेठी में
गांधी परिवार का दूसरा गढ़ अमेठी भले ही हाथ से चला गया था, लेकिन सोनिया गांधी रायबरेली को जीतने में कामयाब रही थीं और अब इस सीट से rahul gandhi चुनाव लड़ रहे हैं।
प्रतापगढ़ सबसे ज़्यादा किसान का प्रताप, और फिर रायबरेली भी और एक दो और नज़दीक के रायबरेली वैसे
गांधी परिवार की साख दांव पर है।
जो हॉर्टिकल्चर और एग्रीकल्चर से रिलेटेड, और मेरी सोच थी कि वो फूड पार्क अमेठी और रायबरेली का चेहरा ही बदल दे
रायबरेली एक ऐसी सीट है जहां दशकों से गांधी परिवार चुनाव लड़ता रहा है और जीतता रहा है। 1952 और 1960 में फिरोज गांधी यहां से चुनाव जीते थे। 1967, 1971 और 1980 में इंदिरा गांधी यहां से चुनाव जीती थीं। साल 2004 से 2019 तक रायबरेली सीट पर सोनिया गांधी ही जीतती रही हैं। यही वजह है कि rahul gandhi हो या फिर प्रियंका, हर कोई रायबरेली के रण में पूरा जोर लगा रहा है।
और उसको बीजेपी के लोगों ने रोक दिया।
खुद इस वीडियो में राहुल और सोनिया अमेठी और रायबरेली को अपना सब कुछ बता रही हैं।
तो यही प्लान मेरा रायबरेली के लिए है। खाना भी बहुत अच्छा लगता है मुझे। रायबरेली में जो वो दाल है वहाँ पे, दाल अरहर की दाल, वो शायद कहीं दुनिया में नहीं मिलती है वैसी दाल। तो मेरे लिए ये दोनों कंस्टिट्यूंसीज एक हैं। अमेठी और रायबरेली ने हमें सब कुछ दिया है।
सब कुछ दिया।
जब भी अमेठी रायबरेली को ज़रूरत होगी हम वहाँ मिलेंगे।
अमेठी और रायबरेली में अपना वर्चस्व फिर से कायम करने के लिए प्रियंका लगातार दोनों जगह चुनाव प्रचार कर रही हैं। दिन रात जनसभाएं करने में लगी हैं। परिवारों से घर घर जाकर मिला जा रहा है। पुराना रिश्ता दोबारा कायम करने की कोशिशें की जा रही हैं।
अभी हाल ही में राहुल भी रायबरेली गए थे। वहां जाकर वो एक सैलून में शेव कराते हुए दिखे थे, जिसका वीडियो भी कांग्रेस ने शेयर किया है।
आप कुछ और काम करना चाहते थे या यही थी चॉइस आपकी?
सर जी हम पढ़े नहीं थे तो फिर यही काम कर लिए।
मैंने भारत जोड़ो यात्रा की थी तो दाढ़ी बहुत लंबी हो गई थी।
हाँ सर जी, वो देखे थे हम लोग टीवी में।
कितने लोगों के बाल काटते हो दिन में?
10, 12, 15, संडे के दिन ज़्यादा हो जाता है, 20-25 हो जाता है।
रायबरेली में 20 मई को वोटिंग होनी है और इसी दिन साफ हो जाएगा कि रायबरेली के साथ rahul gandhi का जो इमोशनल कनेक्शन कांग्रेस बनाना चाह रही है वो कामयाब हो पाता है या फिर नहीं।
तो मेरे लिए इन दोनों कॉन्स्टिट्यूएंसीज एक हैं। अमेठी और रायबरेली ने सब कुछ दिया है।
Bureau report, Zee Media.
जब भी अमेठी रायबरेली को जरूरत होगी हम वहां मिलेंगे।